फोन साइलेंट कर लेना। आज दोपहर तीन बजे से लेकर सात बजे के बीच आंधी तूफान आने की संभावना है। घर से ना निकले, ट्रैफिक की एडवाइजरी आ चुकी है, मेट्रो नहीं चलेगी, 90 किलोमीटर प्रति घंटे की अगर इसकी रफ्तार हुई, वगैरह वगैरह। आपके फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर कई इस तरह के मैसेज आपको भी देखने को मिल रहे होंगे, लेकिन क्या वाकई में ऐसा होने वाला है? हम पहुंचे हैं दिल्ली के मौसम विभाग में और यहां हम बात करेंगे मौसम विभाग के महानिदेशक केजे रमेश साहब से और इनसे जानेंगे कि वाकई में ऐसी कोई स्थिति, ऐसी ऐसी संभावना बनती दिख रही है, ऐसी आशंका है या सिर्फ ये अफवाह है। सबसे पहले तो आपसे जानना चाहूंगी, तीन से सात बजे के बीच क्या वाकई अनसेफ है घर से बाहर निकलना?
नहीं, वो थंडरस्टॉर्म की पॉसिबिलिटी बनती है आफ्टरनून के टाइम पे, और जहाँ जहाँ बनती है उसको हम अपडेट्स देते हैं नौकास्ट के रूप में। और जो अभी what we have given yesterday, कल भी जो दिया, परसों भी जो दिया था, अकरेंस के बारे में, पॉसिबिलिटी ऑफ अकरेंस। अगर ओनली पॉसिबिलिटी बनती है, लो प्रोबेबिलिटी होगा तो येलो कलर का देते हैं। जब जब स्क्वैल आता है, 50 किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा तेजी हवा चलने की संभावना है, तब हम देते हैं ऑरेंज कलर। उसके बाद severe thunderstorm, strong gale winds, बहुत ज़्यादा पोटेंशियल के साथ स्ट्रांग विंड होता है, वो कहते हैं रेड कलर।
अभी जो हम लोग ये देख रहे हैं, इसके हिसाब से ये सब कुछ येलो येलो दिख रहा है, तो हम क्या मतलब?
नो नो, ये जो है क्लाउड्स की एनिमेशन है कल सुबह से अभी दो घंटे पहले तक continuously. Last 24 hours clouds have come from western part of India, Pakistan के ऊपर से पंजाब, हरियाणा, नॉर्थ पाक, नॉर्थ राजस्थान होते हुए दिल्ली, हिमाचल, उत्तराखंड, जम्मू एंड कश्मीर के इलाके में इतना लार्ज स्केल क्लाउडिंग था लास्ट 24 आवर्स में। उसकी वजह से अभी जो है वो clouding is mostly to the hill states of Jammu and Kashmir, Himachal and Uttarakhand, and partly it is developing over Delhi. This is the today's uh, image. If you go to the today's image, current one, current one, current one, if you see the current current image, now thunderstorm activity currently happening in Himachal, Uttarakhand, J&K, and then simultaneously over the northeastern states of Nagaland, Manipur, Mizoram, it is happening, uh, and Meghalaya, it is happening, and simultaneously it is developing South Tamil Nadu and South Kerala, and clouds are possible development of thunderstorm activity is happening the way it is happening in Delhi and NCR region, Rajasthan.
Sir, तो ये दिल्ली एनसीआर में बीते रात को भी हमने देखा 11 बजे के आसपास बहुत ज्यादा तेज हवाएं थी, तो वो क्या थी?
वो तो तेज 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 हवा थी।
आ, क्या उस वैसे ही हवा उठने की संभावना है?
नहीं, उतना इंटेंसिटी की नहीं होगी। ये सब जो डेवलपिंग क्लाउड्स है ये मेच्योर होंगे sometime in the afternoon, but already these are matured areas, thunderstorms are happening and these are that's what.
तो थंडरस्टॉर्म यानी सिर्फ गर्जना होगी, बारिश भी होगी साथ में, या सिर्फ धूल भरी आंधी होगी?
बारिश बारिश भी, हाँ, हवा भी चलेगी तीस से पचास किलोमीटर की तेजी से।
सर ये 50 से 60, 30 से 50, ये समझ नहीं आता। 30 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अगर हवा चलती है तो क्या दिक्कत आएगी?
पैंतीस पैंतीस से ऊपर किलोमीटर पर आवर से तेजी हवा चलते हैं। जो कच्चे मकान है, कच्चे मकान का रूफ है, जो टाइल्स है, एस्बेस्टस शीट्स है एंड टैच्ड हाउसेस है, वो सब तो हवा के साथ उड़ जाने का खतरा रहता है।
30 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे,
पैंतीस पैंतीस के ऊपर होगा तो वो उड़ना शुरू हो जाता है।
50 से 70
कच्चे मकान पचास के सत्तर पे तो ट्रीज, पोल्स, वो सब होर्डिंग्स, वो सब चीज़ों के ऊपर डैमेज होगा।
होर्डिंग्स,
सो, बाकी 90 के ऊपर होगा तो इसके साथ साथ स्क्वैल चलेंगे। ये जो है स्क्वैल मतलब within the zone of convection, वो जोन्स ऑफ हैवी विंड रहता है।
वो क्या होता है स्क्वेल?
सो, वो जो है एंटीसाइक्लोनिक सर्कुलेशन में you will see the wind moving and those are the very strong, वो 90 किलोमीटर तक भी स्क्वैल जा सकता है।
सर एक बहुत सारे लोग हमारा फेसबुक लाइव भी देख रहे हैं और जो लोग देख रहे हैं आपके भी अगर प्रश्न हो तो वो आप नीचे लिख सकते हैं। मनिंदर सिंह है, उनका कहना है कि बिहार में भी क्या इसके आने की संभावना है जो आप लोग फोकस देख पा रहे हैं?
आज बिहार का नहीं है, अगर दो दिन के बाद ईस्ट यूपी बिहार में भी थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी बनने का संभावना है।
दो दिन के बाद, मतलब आज की स्थिति केवल दिल्ली एनसीआर के इलाकों में है,
आज नहीं है। हाँ, ईस्ट यूपी एंड पंजाब बिहार में परसों के बाद संभावना है।
परसों के बाद। तो क्या हम ये मान सकते हैं कि दिल्ली से आज ये खतरा टल जाएगा?
बट हाँ, दिल्ली के बाद 24 घंटे में प्लेन एरिया में थंडरस्टॉर्म खत्म हो जाएगी। आज थोड़ा सा वेस्टर्न यूपी में भी रहेगी और हिल्स में तो बनी रहेगी 24 घंटे के बाद भी, और धीरे धीरे eastern UP, Patna, Bihar and north east वाला, उड़ीसा, बंगाल वाला, झारखंड वाला, पेनिनसुलर india वाला, ये तो बरकरार रहेगी।
ये अगले दो, कितने दिनों तक बरकरार रहने की संभावना?
ये तो ये तो अभी साउथ india में अभी जो आइसोलेटेड है, it will become wide spread and cover most of the states by twelfth. Most of the peninsular states will have thunderstorm activity.
Sir अभी सिर्फ आंधी तूफान और धूल भरी आंधी की बात है या इसके साथ बारिश होने की भी संभावना है? क्योंकि सुबह बारिश जैसा मौसम लग रहा था, अभी खिली खिली धूप नजर आ रही है।
नहीं, अभी क्लाउड्स रात तक क्लाउड्स थे, दिल्ली में नहीं हुआ। दिल्ली के आसपास में काफ़ी जगह बारिश हुई है, थंडरस्टॉर्म हुई है, light rain to moderate rain हुई है, बट दिल्ली में नहीं हुई है। नॉर्थ दिल्ली में हुई है, नॉर्थ दिल्ली में हुई है, ईस्टर्न साइड हुई है, गुड़गांव में हुई है। सो काफ़ी जगह हुई है, बट हवा जो है सब जगह चली है।
बारिश जो है कुछ ही जगह हुई है।
क्या हम ये मान सकते हैं कि पिछले बुधवार को जिस रफ्तार से आंधी तूफान आया था उसके बाद बहुत लोगों की मौत भी हुई थी, क्या उस तरह का ही होने वाला है ये मंजर भी, अगर 50 से सात, सत्तर किलोमीटर प्रति घंटे?
नहीं, वो ऑलरेडी बता चुके हैं, दो तारीख का हिसाब से इंटेंसिटी कम है ये। उस
उसकी इंटेंसिटी कितनी थी?
वो तो नब्बे तक रिकॉर्ड हुई थी काफ़ी जगह। आ, कुछ लोग पेपर रिपोर्ट्स है 110 भी रिकॉर्ड हुआ बोल के, बट हमारा जो है 90 और 100 के आसपास रिकॉर्ड हुआ है। बट ये भी जो है ना विंड स्पीड बदलने का वो लैंड यूज़ के ऊपर हमारा डेवलपमेंट क्लस्टर जो बिल्डिंग्स बने हैं, लाइक नेहरू प्लेस में जो मल्टी स्टोरी टावर्स है, वहाँ तो अगर सेम 50 किलोमीटर के विंड वो टनलिंग इफेक्ट की वजह से दोनों बिल्डिंग के बीच में बहुत नैरो स्पेस है, वहाँ जो है 50 किलोमीटर का विंड भी 90 किलोमीटर हो जाता है।
नेहरू प्लेस के इलाकों में।
वो टनलिंग इफेक्ट की वजह से मल्टी स्टोरी एनवायरनमेंट में closed congested dense dense development activity है, वहाँ गस्टीनेस बढ़ जाती है टनलिंग इफेक्ट की वजह से।
अच्छा, मतलब जिन इलाकों में बहुत congested सर राजस्थान से एक हमारे हैं, वो पूछ रहे हैं कि राजस्थान, जोधपुर, हरियाणा, इन सब इलाकों में भी क्या ऐसा 50 किलोमीटर वाले का 90 का स्पीड देख सकते हैं?
एनडीएमसी में नहीं नहीं, वो होगा तो maximum 50 kilometre is the highest today, we will not be experiencing more than that.
Sir कई बार लोग ये भी पूछते हैं क्या मेट्रो में भी खतरा है, मेट्रो भी थम जाएगी क्या? क्योंकि आज ऐसा बहुत सारा व्हाट्सएप पे सर्कुलेट हो रहा है कि अगर 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आया तो मेट्रो को भी रोकने की संभावना है।
नहीं, ट्रांसमिशन लाइंस अगर डिस्टर्ब होते हैं लाइटनिंग की वजह से उनकी ट्रांसमिशन सिस्टम असर होता है, but they are all protected from lightning, designed to be protected from lightning. अगर in case they get affected, बीच में एक बार हुआ था साउथ दिल्ली वाला एरिया में, साउथ दिल्ली का जो मेट्रो स्टेशन मेट्रो स्टेशन है साउथ दिल्ली कैंपस का यूनिवर्सिटी का, वहाँ कुछ डिसरप्शन हुआ तो एक घंटे की प्रॉब्लम हुई थी। इट ऑल डिपेंड्स ऑन उनकी जो पावर ट्रांसमिशन सिस्टम है, अगर लाइटनिंग लाइटनिंग की वजह से, लाइटनिंग स्ट्राइक की वजह से अफेक्ट होता है तभी इंटरप्शन आएगा, अदरवाइज नहीं।
सर दो तीन और सवाल आ रहे हैं आपके, उससे पहले मैं जानना चाहूंगी यहाँ पे जो सेंट्रल पार्ट ऑफ india है, जो मध्य भारत है, इसमें कुछ संभावना नहीं दिख रही है। आपके जितने भी इमेजेस दिख रहे हैं वो यहाँ या तो दक्षिण की तरफ है या उत्तर की तरफ है, तो इसकी क्या माने कि जो सेंट्रल पार्ट है, मध्य भारत है, वो इससे अछूता है?
पेनिनसुलर india उत्तर की तरफ है, पूर्वोत्तर की तरफ। अभी अभी मध्य भारत में थंडरस्टॉर्म की पॉसिबिलिटीज कम है, थोड़ा बहुत आइसोलेटेड इधर हो सकता है एमपी में और थोड़ा सा छत्तीसगढ़ में, बट पॉसिबिलिटीज कम है।
ऐसे हालात में आप अगर हम मौसम विभाग की चेतावनी की बात करें तो क्या कुछ कर, नहीं करने की आप सलाह देते हैं?
नहीं करने का है, जब घने बादल जो है इंस्टेंटली नहीं बनते हैं। किसी के, किसी इलाके के ऊपर भी 40 मिनट 50 मिनट पहले आपको खुद महसूस हो जाता है हमारी तरफ, हमारे इलाके की तरफ घने बादल आ रहे हैं। उसके साथ साथ अंधेरा भी छा, छा जाता है और उसके साथ साथ तेज हवा भी चलना शुरू, बीच बीच में शुरू हो जाता है। आपको खुद को प-, पता चल जाएगा हैवी बारिश होने का माहौल बन रहा है। जब उसी स्थिति को आप देखते हैं, अपने चारों ओर देखते हैं, आपको ओपन एरिया से सेफ स्ट्रक्चर के शेल्टर में जाना चाहिए। अगर घर के अंदर है, घर से बाहर नहीं निकलना है। यह पूरा एपिसोड जो है 40 मिनट से 1 घंटे की अवधि में ख़त्म हो जाता है। कोई भी एरिया में बारिश शुरू हो, पहले तो तेज हवा शुरू होती है, उसके बाद बारिश शुरू होती है, अगर उसके साथ थंडर भी होता है, ये सब जो है 40 मिनट्स में ख़त्म हो जाए। It will move to some other place. Down wind में जैसा भी क्लाउड्स को ले जाता है, अ, विंड, उस एरिया में मूव हो जाता है। री इंटेंसिफाई होगा, मॉइस्चर फीड होगा तो नहीं तो डिसिपेट हो जाता है। बट ये वाला जो है खुद को भी पता चल जाएगा। एंड सेफ्टी प्रिकॉशन जो है सेल्फ लेवल पे एंड दूसरों को बताने में भी वो अपने आप करना है। वार्निंग आता है one day before colour code के साथ, जब शुरू होगा जब ख़त्म होगा हमारे नौकास्ट में पता चल जाएगा, खुद को पता चलेगी 40 मिनट पहले कम से कम घने बादल का माहौल बन रहा है।
सर, नेपाल में भी आपका फेसबुक लाइव देखा जा रहा है, तो आपको बहुत बहुत बधाइयाँ भी।
ये सब देखना है।
और नेपाल से जो हमारा फेसबुक लाइव देख रहे हैं विकास, वो पूछ रहे हैं कि क्या नेपाल में भी इसका असर पहुँच सकता है?
कल के बाद नेहाल, नेपाल में बारिश शुरू होगी।
तो विकास, ये जवाब आपके लिए था कि कल के बाद हो सकता है। झारखंड, गुजरात, छत्तीसगढ़, इन तीनों इलाकों में भी जो फेसबुक लाइव देख रहे हैं वो पूछ रहे हैं कि अब हमारा इलाका तो साफ दिख रहा है तो हम निश्चिंत रहें।
No no, Jharkhand, Orissa and Bengal ये तो नॉर्मल एरियाज है थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी का इस सीजन में आने का। सो, आज नहीं है, बट सब्सिक्वेंटली आने वाले 4-5 दिनों में थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी जरूर east India, north east India, whole of peninsular India में बढ़ेगी।
सर, दिल्ली सरकार
बारह, बारह के बाद इधर भी नॉर्थ वेस्ट india में दूसरा एपोक आएगा वेस्टर्न बाद।
12 तारीख के बाद, तो अभी 4 दिन का वक्त है इसके लिए। और इसका ओरिजिनेशन अगर हम बात करें तो क्या पाकिस्तान से ये ओरिजिनेट हुआ, वहाँ हैवॉक मचा के आए?
नहीं, पाकिस्तान नहीं, एक्चुअली मेडिटेरेनियन से आता है ये क्लाउड, वेस्ट से। अभी जो है अभी एक मेडिटेरेनियन पे है एंड ईरान पे है, एंड ये जो है धीरे धीरे मूव होकर india की तरफ आता है। जब india के तरफ आएँगे, इधर अरेबियन सी से मॉइस्चर मिल जाता है, उसकी वजह से india, पाकिस्तान, अफगानिस्तान में ये इंटेंसिफाई होते हैं। And then depending upon their amplitude, these are troughs. अगर इसकी एम्पलीट्यूड नीचे तक आता है अभी देखिए नॉर्थ से कितनी ऊपर से है ये ताशकंद वाली लैटिट्यूड, वहाँ से नीचे तक ये जो है थर्टी डिग्रीज लैटिट्यूड है। सो इतना लैटिट्यूड वर्टिकल मतलब नॉर्थ टू साउथ इतना एक्सटेंशन है। इधर का भी देख लीजिए, ऊपर से फिफ्टी डिग्रीज या फोर्टी डिग्रीज है, फिफ्टी डिग्रीज से फिफ्टी डिग्रीज से इधर ट्वेंटी डिग्रीज है, यहाँ तक उसकी फैलाव है वर्टिकल।
तो दोनों तरफ ओरिजिनेशन है। ये जानना चाहते मूव करते हुए
ओरिजिनेशन नहीं है, इधर से आके east west to east move करते हैं ये सब।
सर, ये भी जानना चाहूंगी आपसे आपकी सपोज बहुत लोगों का बस नहीं होता है, काम बाहर करना ही होता है, जैसे अगर मुझे भी घर जाना हो तो कितने बजे तक सेफ है? क्योंकि तीन से सात बजे का आप लोगों ने टाइम जो दिया हुआ है और साढ़े पांच बजे सबसे ज्यादा संभावना इसकी जताई जा रही है, तो हम कब तक निकल सकते हैं? और अगर
अब देखिए ना, every fifteen minutes half an hour satellite picture is updated on our website. Everybody on smartphones have access to uh, this information. Before you leave you check whether in your area already cloud cloud development has started or not, and see the nowcast warnings which are put, uh, put up, put out, and you see yourself for uh, uh, your own purposes.
लेकिन
Already uh, head-on uh, thunderstorm is there or not. Then accordingly time of travel you can decide. In between while moving also it happens, go to a safe uh, shelter.
इसका सवाल, इसका जवाब मैं हिंदी में चाहूंगी। अगर बीच में कोई फंस जाए, कहीं पहले से चले हों और पहुंचने में एक घंटे की देरी हो, आपने कहा कि चालीस मिनट पैंतालीस मिनट पहले ही आ जाता है, ऐसी सूरत में क्या करना चाहिए हम लोगों को जो रास्ते में फंस गए हों ऐसे लोग?
हाँ, स्ट्रॉन्ग बिल्डिंग्स जो है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स है, जो माल्स है, कोई ऑफिसेस है, रेस्टोरेंट्स है, वहाँ जाके स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर के अंदर शेल्टर ले सकते हैं।
ये एकमात्र तरीका है इन सबसे बचने का।
हाँ, बचने का। और बिल्डिंग जो बस स्टॉप्स है, मेटल वाला स्ट्रक्चर है, वहाँ नहीं रहना है, ट्री के नीचे नहीं रहना है, जो भी मेटल मेटालिक स्ट्रक्चर है उससे दूर रहना है।
सर, क्या ये माना जाए कि 50 किलोमीटर की प्रति घंटे की रफ्तार से भी अगर तूफान आता है तो पेड़ों का
तूफान नहीं है, थंडरस्टॉर्म, तेज हवा।
तेज हवा इसे कहेंगे, आंधी भी नहीं।
तूफान is a साइक्लोन, इसलिए you should not use the word.
okay Sir, तो थंडरस्टॉर्म, साइक्लोन और तूफान और आंधी, इन तीनों का अगर हम आप डिफरेंशिएशन हमारे दर्शकों से
Thunderstorm is a local strong wind phenomena.
Hindi में अगर आप बता पाए।
हाँ, थंडरस्टॉर्म जो है तेज हवा के साथ बारिश और गरज भी होगा, ये थंडरस्टॉर्म कहलाता है। और साइक्लोन जो है चक्रवात है, वो बे ऑफ बंगाल में बनता है, क्रॉस होकर आता है, वो साइक्लोन इज अलग थिंग, उसको तूफान कहते हैं, उसको तूफान कहते हैं।
तूफान और आंधी,
आंधी जो है बिना बारिश का जो तेज हवा चलता है वो धूल मिट्टी के साथ उड़ता है, वो आंधी है।
तो सबसे पहले तो आप ये समझ लें कि आज जो आने वाला है वो थंडर स्टॉर्म है, यानी तेज हवाएं, बारिश के साथ आ सकती है उसके साथ
लाइट, लाइट टू मॉडरेट बारिश।
और अभी आप कुछ स्क्वेल्स भी बोल रहे थे कि वो स्क्वेल्स भी आए हैं नॉर्थ ईस्ट, उत्तर भारत में पिछली रात को, तो वो क्या ओलावृष्टि उसे कहेंगे?
ओलावृष्टि नहीं, वो तो हेल स्टॉर्म होता है। Squall is strong wind within the zone of thunderstorms.
अच्छा, तो तेज
Within the zone of thunderstorms तेज हवा की इलाकों, इलाके होते हैं, सो वहाँ ज़्यादा विंड स्पीड होता है स्क्वैल।
इलाकों में जो जो आप बता रहे थे कि भी नेहरू प्लेस की तरफ अगर आएगा तो उसे स्क्वेल कहेंगे,
हाँ, वह स्क्वैल बन जाता है वो बिकॉज ऑफ टनलिंग इफेक्ट की वजह से। जो आपकी डेवलपमेंट की डिज़ाइन है, क्लोज स्ट्रक्चर्ड बिल्डिंग्स है, तभी वहाँ टनलिंग इफेक्ट से विंड स्पीड बढ़ जाता है।
हमने देखा कि दिल्ली एनसीआर के इलाकों में बहुत सारे ऐसे लंबे लंबी इमारतें खड़ी हो गई हैं, अपार्टमेंट्स जिनको हम कहते हैं, और उनके बीच में भी जगह बहुत कम दिखती है, तो क्या वहां भी इसका इफेक्ट ज्यादा देखने को मिलेगा?
जरूर जरूर जरूर, ओपन एरिया के कम मुकाबले जरूर मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स के बीच में विंड स्पीड बढ़ जाती है।
कई लोग नॉर्थ ईस्ट में भी ये लाइव देख रहे हैं और उनका सवाल है कि नॉर्थ ईस्ट में कितने दिनों तक, क्योंकि अभी तक दिख रहा था उनको, कितने दिनों तक उसका असर रहने की संभावना है?
नॉर्थ ईस्ट में ऑलमोस्ट डेली रहेगा। आज की फोकस है नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम एंड मेघालय सेक्टर में, बट शाम तक ये असम की अरुणाचल, असम, असम एरिया में जरूर थंडरस्टॉर्म्स डेवलप हो जाएंगे शाम तक।
सर, तो वहां भी इसकी स्पीड 50 किलोमीटर प्रति
वो तो तेज, तेज स्पीड होती है, यहाँ से ज़्यादा वहाँ तो कम से कम सत्तर अस्सी तक जा सकता है, बिकॉज वैलीज है, वैलीज में विंड्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं, प्लेन एरिया नहीं है ना वैलीज में, just like tunnelling effect valleys में भी विंड स्ट्रांग हो जाता है बिटवीन द वैलीज, जो पासेस कहते हैं ना, बिटवीन द वैली पास जो होता है, वहाँ पर भी टनलिंग इफेक्ट की वजह से स्ट्रांग हो जाता है विंड्स।
सर तो
वो लोग पता है नॉर्थ ईस्ट वालों को तो दे आर एक्सपीरियंस्ड।
कुछ इलाके ये जो आज आ रहा है दिल्ली में, ये कितना प्रोमिनेंट रहा है और क्या अक्सर ऐसा आता है या बहुत दिनों बाद ऐसी कोई संभावना बन रही है जो इतना हैवॉक क्रिएट हो गया है, लोग बहुत ज्यादा पैनिक हो रहे हैं, ऐसी जरूरत है?
नहीं, ऐसा नहीं, अभी जो पैनिक नहीं है, कम से कम अभी कंसर्न दिखाना शुरू हुआ। जो थंडरस्टॉर्म को उसका जो नुकसान होने का पॉसिबिलिटीज है उसके बारे में जानते हुए भी अपना सेफ्टी के बारे में ज़्यादा सोचते नहीं थे। जो राजस्थान उधर से जो कच्चे मकान गिरने की वजह से हुआ है और इलेक्ट्रिक पोल्स गिरने की वजह से हुआ है डैमेज, एंड देन बाकी ट्रीज फेलिंग की वजह से जो डैमेज हुआ है राजस्थान और यूपी में, uttar pradesh में, वो उससे लेकर जागरूकता बढ़ी है और लोग ध्यान देना शुरू किया अपना सेफ्टी के ऊपर। एंड काफ़ी चैनल्स जो है सेफ्टी टिप्स फ्रॉम थंडरस्टॉर्म्स वो स्क्रॉल कर रहे हैं ताकि मेटालिक स्ट्रक्चर के पास ना आए, ओपन एरिया से सेफ स्ट्रक्चर के अंदर शेल्टर ले एंड ट्री के नीचे ना रहे। हाँ, वो सब जो है अपना घर के पास आ रहा होगा तो थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग से पहले इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस बंद करे to protect your own discharge, मतलब शॉर्ट सर्किट होने की संभावना से बचने के लिए। That is head on thunderstorm आने के बाद लेना है वो step. So like that all safety tips are circulated and spread in regional languages. It's a good development.
पिछले सप्ताह पिछले सप्ताह जो आया उसमें ये जो थंडरस्टॉर्म है उसकी कितनी का, कितना योगदान था और कितना लोगों ने प्रिकॉशंस नहीं लिया था उसकी वजह से ज्यादा प्रॉब्लम आई थी?
ये सब नहीं है, वार्निंग तब भी था, वार्निंग तब भी था, वार्निंग अभी भी है। हमारे हिसाब से नौकास्ट अलर्ट्स पहले भी जाते थे, अभी भी जा रहे हैं, बट उसकी जो आउटरीच जो है सेकेंड मई के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ी है। पर्टिकुलरली समाचार माध्यम जो है, टीवी चैनल्स है, एफएम चैनल्स है, ऑल इंडिया रेडियो की है, दूरदर्शन की है, all channels are giving importance to the severe weather warning bulletins and uh, disseminating that information as uh, maximum as possible. So उसकी वजह से अच्छा है लोगों को सेफ्टी प्रिकॉशंस लेने में, अपने आप को बचाने में मदद मिलेगा।
आ, कुछ आखिरी सवाल आपसे ये, आ, आज के बाद दिल्ली वाले तो चैन की नींद ले पाएँगे, दिल्ली एनसीआर वाले, और कल किन की नींद गायब होने की संभावना नजर आ रही है?
नींद वींद गैप नहीं है, ये तो पहली बार थोड़ी हो रही है। थंडरस्टॉर्म्स हमेशा होते रहे हैं। प्री मानसून सीजन में थंडरस्टॉर्म की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होता है, पर्टिकुलरली केरल और तमिलनाडु, coastal Karnataka, east India, north east India में तो आम बात है, इस सीजन में तो मैक्सिमम थंडरस्टॉर्म
और दिल्ली में एबनॉर्मल आपको लग रहा है?
अबनॉर्मल इसलिए नहीं, आइसोलेटेड थंडरस्टॉर्म होता था, वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के साथ कोइंसाइड हुआ, इसकी वजह से वाइड स्प्रेड थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी हो रही है। सिमिलर सच एक्टिविटी 12 तारीख के बाद दोबारा नॉर्थ वेस्ट इंडिया में होगी।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप देख रहे थे बीबीसी हिंदी का फेसबुक लाइव। कैसा लगा आपको नीचे के कमेंट बॉक्स पर जरूर लिखें।